हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Uttarakhand Test Series पार्ट 115 के बारे में दोस्तों। और उत्तराखंड के टेस्ट सीरीज दोस्तों हमारी उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लासेस नाम से जानी जाती है, जो कि आपके आगामी यूकेपीएससी के सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों। खासकर जो आपका पुलिस कांस्टेबल, पटवारी, लेखपाल, बंदी रक्षक, फॉरेस्ट गार्ड, कनिष्ठ सहायक वाले एग्जाम पेपर है, उनके लिए ये वीडियोज़ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आपने इससे पहले के दोस्तों 114 पार्ट्स नहीं देखे हुए हैं तो आप उन वीडियोज़ को जरूर देख लीजिएगा, आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियोज़ दोस्तों हेल्पफुल रहेंगी। और दोस्तों अगर आप उत्तराखंड के आगामी एग्जाम से तो किसी भी प्रकार के ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं या फिर दोस्तों आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं या प्रैक्टिस सेट्स को अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy tricks को आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको उत्तराखंड के, हिंदी के और फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट्स भी दोस्तों अवेलेबल है, जो कि आपके प्रैक्टिस के लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। मैंने आपको होमवर्क का भी क्वेश्चन दिया था ये कि क्षेत्रफल के घटते क्रम के आधार पर राज्य के निम्न जनपदों में कौन सा क्रम सही है। उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, पौड़ी गढ़वाल, नैनीताल, या ये चार ऑप्शन थे दोस्तों। मैं डायरेक्टली आपको इसका आंसर बताता हूँ। देखिए अगर उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड का क्षेत्रफल कितना है दोस्तों, तो उत्तराखंड का क्षेत्रफल है तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। उत्तराखंड का क्षेत्रफल कितना है? तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर है, जो कि भारत के कुल क्षेत्रफल का वन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट है। कितना है? वन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट है भारत के कुल क्षेत्रफल का। और क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग दोस्तों उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग उत्तराखंड का भारत में दोस्तों कौन सा? अठारहवां स्थान है, ठीक है, अठारहवां स्थान है। अठारहवां ऑप्शन में नहीं होगा, उन्नीसवां ऑप्शन में होगा, तो आप उन्नीसवां भी सही कर सकते हैं, ठीक है। तो अब क्षेत्रफल की बात करें कि क्षेत्रफल के अनुसार उत्तराखंड का सबसे बड़ा जनपद कौन सा है, यानी कि सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है दोस्तों, वह है कौन सा? चमोली जनपद, ठीक है। चमोली जनपद उत्तराखंड का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जनपद है। लेकिन दोस्तों कभी कभार एग्जाम में क्या होता है कि चमोली ऑप्शन में नहीं देगा तो वहां पे उत्तरकाशी ऑप्शन में देता है, तो चमोली ऑप्शन में नहीं है तो आपको उत्तरकाशी सही करना है, वरना क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है दोस्तों, वह है चमोली जनपद, ठीक है। और दूसरे नंबर पे है उत्तरकाशी जनपद का नाम। चमोली ऑप्शन में नहीं होगा तो आप उत्तरकाशी को सही कर सकते हैं, ठीक है। और उत्तराखंड का सबसे कम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है दोस्तों? सबसे कम क्षेत्रफल वाला जनपद दोस्तों कौन सा हमारा? चंपावत जनपद, ठीक है। और राज्य का कुल क्षेत्रफल में दोस्तों जो हमारा 86.07% भाग है वह पर्वतीय है और 13.93% जो भाग है दोस्तों यह हमारा मैदानी भाग है। अब यहाँ पर प्रश्न पे आते हैं कि क्षेत्रफल के घटते क्रम के आधार पर राज्य के निम्न जनपदों में सही है, तो सर्वाधिक क्षेत्रफल दोस्तों हमारा किसका है? चमोली जनपद का है। चमोली जनपद के बाद में आता है उत्तरकाशी जनपद, उसके बाद में आता है दोस्तों पिथौरागढ़ जनपद, फिर पौड़ी गढ़वाल और फिर नैनीताल। तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों आपका यहाँ पर सही सही हो जाएगा। चमोली का सर्वाधिक क्षेत्रफल है, फिर उत्तरकाशी का दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर है पिथौरागढ़, चौथे नंबर पर है पौड़ी गढ़वाल और पांचवें नंबर पर दोस्तों क्या है? नैनीताल है। आपको डायरेक्टली याद रखना है, चमोली जनपद का क्षेत्रफल है आठ हजार तीस किलोमीटर स्क्वायर और वहीं उत्तरकाशी जनपद का क्षेत्रफल है दोस्तों आठ हजार सोलह किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न भी आपको डायरेक्टली याद रखने हैं एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों यह इंपॉर्टेंट है। और यह प्रश्न दोस्तों बहुत बार एग्जाम में देखिए, या तो क्षेत्रफल पूछ लेगा, या क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला पूछ लेगा, या सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला पूछ लेगा। तो इस प्रकार के प्रश्न आपको याद रखने हैं। सर्वाधिक क्षेत्रफल है कहाँ का दोस्तों? चमोली का। और सबसे कम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है दोस्तों? वह है चंपावत। ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में उत्तराखंड के दिवसों के संबंध में सुमेलित नहीं है, कौन सा सही नहीं है? देखिए उत्तराखंड राज्य जल दिवस 25 मई को मनाया जाता है, तो दोस्तों बिल्कुल सही है। देखिए ठीक है, हिमालय दिवस 9 सितंबर को मनाया जाता है दोस्तों, बिल्कुल सही है। 9 सितंबर को क्या हिमालय दिवस मनाया जाता है और पहला हिमालय दिवस 2015 में मनाया गया था। ठीक है, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। पहाड़ दिवस 11 दिसंबर को मनाया जाता है, बिल्कुल सही है दोस्तों, पहाड़ दिवस के रूप में 11 दिसंबर को मनाया जाता है और ये भी सही है। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों हमारा सुमेलित नहीं है। जागर संरक्षण दिवस हमारा यहाँ पर क्या है? सुमेलित नहीं है, क्योंकि जागर संरक्षण दिवस जो है दोस्तों वह कब मनाया जाता है? वह 17 सितंबर को मनाया जाता है। जागर संरक्षण दिवस आपका 15 सितंबर को नहीं 17 सितंबर को मनाया जाता है। और उत्तराखंड में जागर सम्राट के रूप में दोस्तों किसको जाना जाता है? प्रीतम भरतवाण जी को उत्तराखंड में जागर सम्राट के रूप में जाना जाता है। और प्रीतम भरतवाण जी के जन्मदिवस के अवसर पर ही सत्रह सितंबर को जागर संरक्षण दिवस हमारा मनाया जाता है। राज्य जल दिवस 25 मई को मनाया जाता है, हिमालय दिवस 9 सितंबर को मनाया जाता है और पहाड़ दिवस दोस्तों 11 दिसंबर को मनाया जाता है। इसी के साथ साथ बात करें दोस्तों कुमाऊनी भाषा दिवस या कुमाऊनी बोली दिवस मनाया जाता है एक सितंबर को। गढ़वाली भाषा दिवस या गढ़वाली बोली दिवस मनाया जाता है दोस्तों कब? दो सितंबर को। हिमालय दिवस मनाया जाता है कब दोस्तों? नौ सितंबर को। ठीक है, इसी के साथ दोस्तों 12 अगस्त को दोस्तों प्रेरणा दिवस के रूप में मनाया जाता है और नरेंद्र सिंह नेगी जी के जन्म दिवस पर हमारा प्रेरणा दिवस 12 अगस्त को मनाया जाता है। ठीक है, राज्य में हरियाली दिवस के रूप में दोस्तों 5 जुलाई को हरियाली दिवस मनाया जाता है। ठीक है, इसी के साथ बात करें उत्तराखंड गौरव दिवस की दोस्तों तो 10 सितंबर को दोस्तों भारत रत्न प्राप्तकर्ता गोविंद बल्लभ पंत के जन्म दिवस के अवसर पर हमारा क्या गौरव दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, सत्रह सितंबर मैंने आपको बताया दिया जागर संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है। उन्नीस सितंबर को दोस्तों उत्तराखंड साहित्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्या? उन्नीस सितंबर उत्तराखंड साहित्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, और चार अक्टूबर को दोस्तों उत्तराखंड में राज्य हाथी दिवस के रूप में मनाया जाता है। नौ नवंबर को उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है। ग्यारह दिसंबर को पहाड़ दिवस के रूप में मनाया जाता है। सत्रह दिसंबर को दोस्तों गंगा स्वच्छता दिवस के रूप में मनाया जाता है और चौबीस दिसंबर को दोस्तों लोक संस्कृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये सारे दिवस दोस्तों आपको उत्तराखंड राज्य से संबंधित याद रखने हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, पिथौरागढ़ जिले के मालपा में बादल घटने की घटना कब घटित हुई थी? दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण ये प्रश्न है कि मालपा का डांडा कहाँ स्थित है, कभी कभी यह भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है दोस्तों क्या मालपा का डांडा। तो मालपा में बादल फटने की घटना दोस्तों कब घटित हुई थी? ये हुई थी सत्रह से अठारह अगस्त उन्नीस को। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बहुत बार दोस्तों यह प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। इसे मालपा भूस्खलन के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, जो कि पिथौरागढ़ जनपद के मालपा नामक स्थान में एक भयानक भूकंप आया था 17 से 18 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे को, जिसे मालपा भूस्खलन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। कब? 17 से 18 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे को, ठीक है। कभी कभार दोस्तों एक प्रश्न यहाँ से इस, इस प्रकार का ही पूछा जा चुका है कि मालपा भूस्खलन में निम्न में से किस नृत्यांगना की मृत्यु हुई थी? तो नृत्यांगना दोस्तों कौन? वो थी प्रतिमा बेदी, ठीक है, जो कि कथक की नृत्यांगना थी, उनकी इसमें मृत्यु हो गई थी मालपा भूस्खलन के दौरान, और भी कई सारे लोगों की इसमें मृत्यु हुई थी। अब दोस्तों एक और प्रश्न यहाँ से बनता है कि मालपा भूस्खलन से बचाव हेतु कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो मालपा भूस्खलन से बचाव हेतु दोस्तों इंडियन आर्मी के द्वारा ऑपरेशन ब्लू एंजल चलाया गया था। ऑपरेशन ब्लू एंजल दोस्तों याद रखना है, ऑपरेशन ब्लू एंजल किसके दौरान चलाया गया था? तो मालपा भूस्खलन के दौरान या मालपा में बादल घटने की जो घटना हुई थी उसके दौरान ही दोस्तों हमारा क्या ऑपरेशन ब्लू एंजल चलाया गया था। उत्तराखंड में दोस्तों दो प्रकार की आपदाएं सबसे ज्यादा पूछी जाती हैं, एक है मालपा भूस्खलन और दूसरा दोस्तों क्या, केदारनाथ आपदा। केदारनाथ आपदा आपको याद रखनी है, 16 से 17 जून 2013 को दोस्तों रुद्रप्रयाग जनपद के केदारनाथ, जो कि हमारा चार धामों में एक प्रसिद्ध धाम के रूप में जाना जाता है, यहाँ पर आपदा आई थी केदारनाथ आपदा के नाम से, जिसमें दोस्तों लगभग दोस्तों पाँच हजार से अधिक लोग इसमें विलुप्त हो गए थे और हिमालयन सुनामी के नाम से भी इस आपदा को जाना जाता है, ठीक है। तो इस ये आपदा याद रखनी है, केदारनाथ आपदा 16 से 17 जून 2013 को दोस्तों यह आपदा आई थी, ठीक है। और किसके कारण आई थी दोस्तों? चौराबाड़ी ग्लेशियर के पिघलने के कारण या चौराबाड़ी ग्लेशियर के कुछ हिमखंड या भूखंड टूट जाने के कारण वह चौराबाड़ी ताल में गिर गए थे और चौराबाड़ी ताल का दोस्तों जल स्तर काफी अधिक बढ़ गया था, जिस कारण यह केदारनाथ आपदा आई थी बाढ़ के रूप में और कई सारे लोगों की इसमें दोस्तों भयंकर बाढ़ के कारण मृत्यु हो गई थी। तो चौराबाड़ी ताल भी कहाँ स्थित है? यह दोस्तों केदारनाथ के पास में ही रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है और बासुकी ताल भी दोस्तों इसी के पास में ही स्थित है। अब यहाँ से भी दोस्तों प्रश्न बनते हैं कि केदारनाथ आपदा हेतु इंडियन एयरफोर्स द्वारा कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो ऑपरेशन राहत दोस्तों इंडियन एयरफोर्स के द्वारा चलाया गया था। कब चलाया गया था? 17 जून को यह ऑपरेशन राहत इंडियन एयरफोर्स के द्वारा चलाया गया था, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों 19 जून को ऑपरेशन गंगा प्रहार चलाया गया था। ऑपरेशन गंगा प्रहार, प्रहार कब चलाया गया था? 19 जून को चलाया गया था, ठीक है। और 21 जून को दोस्तों क्या चलाया गया था? ऑपरेशन सूर्या होप, यह 21 जून 2013 को चलाया गया था। ये सारे फैक्ट दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। और एक और प्रश्न दोस्तों यहाँ से एग्जाम में पूछा जा चुका है कि केदारनाथ पुनर्निर्माण का कार्य नेहरू पर्वतारोहण संस्थान एनआईएम को आधिकारिक तौर पर कब सौंपा गया था? तो 11 मार्च 2014 को दोस्तों सौंपा गया था, ठीक है। उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी प्राकृतिक आपदा के रूप में केदारनाथ आपदा को जाना जाता है, जिसे हिमालयन सुनामी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये सारे फैक्ट दोस्तों आपको याद रखने हैं, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से आपका डायरेक्टली भूकंप हो गए, भूस्खलन हो गए, आपदा हो गया, यहाँ से प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, ठीक है। और राज्य में सर्वाधिक किस प्रकार की आपदाएं आती है दोस्तों, इस प्रकार का प्रश्न भी कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है। तो राज्य में सर्वाधिक दोस्तों हमारा भूकंप हो गया, भूस्खलन हो गया, अतिवृष्टि, बादल फटना, बाढ़, हिमपात, इस प्रकार की आपदाएं राज्य में हमारी सर्वाधिक आती हैं, ठीक है। इसमें भी सबसे ज़्यादा अगर हम कहें दोस्तों सर्वाधिक सबसे ज़्यादा क्या आते हैं, भूकंप आते हैं, भूस्खलन आते हैं और जो हमारा बादल फटने की घटनाएं यहाँ पर होती हैं, ठीक है। भूकंप की दृष्टि से देखा जाए तो दोस्तों उत्तराखंड को हमारा जोन फोर और जोन फाइव में रखा गया है, ठीक है। तो भूकंप, भूकंपी क्षेत्रों के आधार पर दोस्तों हमारे पांच प्रकार से भूकंपी जोनों को बांटा जाता है, भूकंपी क्षेत्रों को बांटा जाता है, जिसमें से जो जोन फोर जो है दोस्तों वह क्या माना जाता है, अधिक प्रभाव क्षेत्र के रूप में जिससे जाना जाता है, या आप ये कह सकते हैं हाँ अधिक प्रभाव क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, और जोन फाइव को अधिकतम या अति संवेदनशील जोन के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो संवेदनशील जोन, जोन फोर और जोन फाइव में हमारे उत्तराखंड के जनपद आते हैं, आपको ये पॉइंट डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। और उत्तराखंड में भूकंप और भूस्खलन से संबंधित जो भी डाटा है दोस्तों आपको वह याद रख लेने हैं। जैसे कि भूस्खलनों में आपको मालपा भूस्खलन याद करना है, केदारनाथ आपदा आपको याद रखनी है सोलह से सत्रह जून दो हज़ार तेरह को जो आई हुई थी, ठीक है। इसी के साथ में अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ से आपको ये याद रखना है कि उत्तराखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन कब हुआ था, यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो उत्तराखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन दोस्तों दो हज़ार पाँच में हुआ था, ठीक है। ऐसे ही एक प्रश्न आता है दोस्तों, क्या एस डी आर एफ जिसे राज्य आपदा प्रतिवादन या प्रतिक्रिया बल या रेस्क्यू फोर्स के नाम से जाना जाता है, इसका गठन कब हुआ था, एस डी आर एफ का गठन दोस्तों? तो दो डेटें इसमें आती हैं, किताबों में आप पढ़ेंगे 21 जुलाई 2013, ठीक है। और ऑफिशियल साइट पे अगर आप इनकी जाएंगे तो है 9 अक्टूबर 2013। तो दोनों याद रखना है, एसडीआरएफ का गठन में 21 जुलाई 2013 और 9 अक्टूबर 2013, जो भी ऑप्शन में आएगा वहां पर आप सही कर सकते हैं, ठीक है। बाकी इसका मुख्यालय कहाँ पे है एसडीआरएफ का दोस्तों, यह देहरादून में इसका मुख्यालय है, ठीक है। एक और प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है कि नैनीताल जनपद में भयानक भूकंप या भूस्खलन कब आया था? तो नैनीताल में दोस्तों भयानक भूस्खलन आया था अट्ठारह सितंबर अठारह सौ अस्सी को। अठारह सितंबर अठारह सौ अस्सी को दोस्तों नैनीताल में भयंकर भूस्खलन हुआ था, जिसमें नैना देवी मंदिर हमारा टूट गया था। ये पॉइंट भी दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखना है। टिहरी बांध में दोस्तों भूस्खलन कब आया था? दो हज़ार चार के आसपास में टिहरी बांध में दोस्तों भूकंप आया था, ठीक है। रूपकुंड में आपदा आई थी, ठीक है। इसी के साथ साथ वो गढ़वाल का सबसे बड़ा भूकंप कब आया था दोस्तों आपको याद रखना है, या उत्तराखंड का सबसे बड़ा भूकंप कब आया था, वह आया था अठारह सौ तीन में प्रद्युम्न शाह के समय पर, ठीक है, जिसमें गढ़वाल की लगभग 90 प्रतिशत जनता मारी गई थी दोस्तों, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। और भी कई सारे भूकंप थे, जैसे कि च-, हमारे चमोली, कपकोट हो गया, उत्तरकाशी हो गया, इन क्षेत्रों में लगातार भूकंप आते जाते रहते हैं, ठीक है। और भूस्खलन की बात करें तो भूस्खलन भी उत्तराखंड में भूस्खलन प्रभावित क्षेत्र के रूप में भी इसे जाना जाता है। तो आपदाओं से संबंधित दोस्तों मैंने आपको दो तीन फैक्ट बता दिए हैं, आपको ये डायरेक्टली याद रखने हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि राज्य सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिक भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम दो हज़ार सात किस वर्ष लागू किया गया था? तो राज्य सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिक भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम दो हज़ार सात को दोस्तों दो हज़ार ग्यारह से लागू किया गया था। कब? <clears throat> दो हज़ार ग्यारह से इसे लागू किया गया था। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, गणनाथ, सैम, मल्लिकार्जुन आदि किस जनजाति समूह के देवता हैं? <coughs> तो दोस्तों गणनाथ, सैम, मल्लिकार्जुन जो ये हैं, यह दोस्तों हमारी राजी जनजाति समूह के प्रमुख देवता के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ बात करें बागनाथ हो गया, मलईनाथ हो गया, गणनाथ हो गया, सैम हो गया, मल्लिकार्जुन हो गया, नंदा देवी हो गया आदि राजी जनजाति के प्रमुख देवताओं के रूप में दोस्तों माने जाते हैं। और राजी जनजाति के जो मुख्य देवता हैं वह कौन है दोस्तों? वह है बागनाथ देवता।
बागनाथ मंदिर कहाँ पे स्थित है दोस्तों? बागेश्वर जनपद में सरयू और गोमती नदी के संगम पर स्थित है दोस्तों यह बागनाथ मंदिर, जो कि नागर शैली में बना हुआ है। और इस बागनाथ मंदिर के संस्थापक के रूप में लक्ष्मीचंद को जाना जाता है। लक्ष्मीचंद ने 1602 ईस्वी में इस बागनाथ मंदिर की स्थापना करी थी। यह प्रश्न एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। अब राजी जनजाति की बात करें दोस्तों तो राजी जनजाति के ही प्रमुख देवता हैं गणनाथ, सैम, मल्लिकार्जुन, बागनाथ और नंदा देवी आदि, ठीक है। राजी जनजाति दोस्तों उत्तराखंड की सबसे कम जनसंख्या वाली जनजाति है, ठीक है। तो प्रश्न आपसे प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है, उत्तराखंड में दोस्तों मुख्यतः पांच जनजातियां हैं। इनको जनजाति का दर्जा कब मिला था? उन्नीस सौ सड़सठ में मिला था। कौन कौन सी है? सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति दोस्तों थारू जनजाति, फिर है आपका दोस्तों जौनसारी जनजाति, फिर है आपका भोटिया जनजाति, फिर है बोक्सा जनजाति और फिर है दोस्तों आपका राजी जनजाति। ये पांच जनजातियां हैं जिन्हें उन्नीस सौ सड़सठ में जनजाति का दर्जा दिया गया था, जिसमें से सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है थारू जनजाति और सबसे कम जनसंख्या वाली जनजाति दोस्तों राजी जनजाति, ठीक है। और राजी जनजाति के लोग अपने आवासों को रौत्यूड़ा कहते हैं। क्या कहते हैं? रौत्यूड़ा कहते हैं। और राजी जनजाति की जो बोली है दोस्तों, बोली को मुंडा बोली कहा जाता है। और जो ये राजी जनजाति के लोग हैं, इन्हें दोस्तों बंदरौत या जंगल का राजा जनजाति के रूप में भी जाना जाता है। पहले ऐसा माना जाता है कि यह जाति सिर्फ जंगलों में ही निवास करती थी, ठीक है, इसलिए बंदरौत जनजाति के रूप में भी इसे जाना जाता है, ठीक है। काष्ठ कला में निपुण ये लोग होते हैं। और मूक मूक व्यापार के लिए प्रसिद्ध जनजाति कौन सी है? वह है दोस्तों हमारी कौन सी? राजी जनजाति, ठीक है। एक और प्रश्न यहाँ से एग्जाम में बनता है कि राजी जनजाति में कौन सी विवाह प्रथा का प्रचलन है दोस्तों? वधु मूल्य विवाह प्रथा का यहाँ पर दोस्तों प्रचलन है। पलायन विवाह का भी यहाँ पर प्रचलन माना जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ में दोस्तों राजी जनजाति में ही सांग जांगी, पिंठा संस्कार प्रथा आदि जो प्रथाएं हैं यह भी दोस्तों प्रचलित मानी जाती हैं। इनके प्रमुख देवता मैंने आपको बताया था बागना देवता इनके प्रमुख देवता हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों छुरमल देवी देवता की भी ये पूजा करते हैं, ठीक है। इनके प्रमुख त्यौहार की बात करें दोस्तों तो कर्क संक्रांति और मकर संक्रांति दोस्तों राजी जनजाति के प्रमुख त्यौहार के रूप में जाना जाता है। और उत्तराखंड की कौन सी जनजाति दोस्तों रिंग डांस करती है, यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया एक बार। कौन सी जनजाति रिंग डांस करती है? तो राजी जनजाति दोस्तों रिंग डांस करती है, राजी जनजाति के लोग, ठीक है। और राजी जनजाति की जो सर्वाधिक आबादी है वह पिथौरागढ़ जनपद में निवास करती है। और राजी जनजाति दोस्तों अदृश्य विनिमय या मूक विनिमय या मूक व्यापार हेतु प्रसिद्ध जनजाति के रूप में भी इसे जाना जाता है, जो कि झूम विधि से अपनी कृषि या खेती करती है, ठीक है। तो राजी जनजाति के बारे में दोस्तों आपको इतने फैक्ट याद रखने हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और हिमालय की सबसे पहली जनजाति के रूप में या उत्तराखंड की सर्वाधिक साक्षर जनजाति के रूप में भोटिया जनजाति को जाना जाता है, ठीक है। सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है थारू और सबसे कम जनसंख्या वाली जनजाति दोस्तों कौन सी? राजी, ठीक है। राजी जनजाति का पोस्टमार्टम यहाँ पे दोस्तों अच्छी तरीके से हमने कर दिया है। आपको ये सारे फैक्ट दोस्तों याद रखने हैं, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट फैक्ट ही बता रहा हूँ। अगले प्रश्न की बात करते हैं, उत्तराखंड उच्च न्यायालय नैनीताल के भवन का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? एंटोनी मैकडोनाल्ड, विलियमसन, स्टीवेंसन या फिर एटकिंसन? तो उत्तराखंड उच्च न्यायालय नैनीताल के भवन का निर्माण दोस्तों एंटोनी मैकडोनाल्ड के द्वारा कराया गया था, ठीक है।
अब प्रश्न आता है उत्तराखंड का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है दोस्तों? यह नैनीताल में स्थित है, ठीक है। उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 9 नवंबर सन 2000 को दोस्तों भारतीय गणतंत्र के 20वें राज्य के रूप में या बीसवें न्यायालय के रूप में दोस्तों किसकी? उत्तराखंड हाईकोर्ट की स्थापना की गई थी 9 नवंबर सन 2000 को, नैनीताल में इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन दोस्तों इसका जो भवन था यह बहुत पहले ही बनकर तैयार हो गया था और इस भवन का निर्माण दोस्तों एंटोनी मैकडोनल्ड के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। अब एक दो फैक्ट आपको यहाँ से दोस्तों याद रखने हैं कि नैनीताल राजभवन या नैनीताल में जो हाईकोर्ट का भवन है दोस्तों इसकी नींव किस वर्ष रखी गई थी? तो सत्ताईस अप्रैल अठारह सौ सत्तानवे, सत्ताईस अप्रैल अठारह सौ सत्तानवे को दोस्तों इस राजभवन की नींव रखी गई थी, जो कि सन 1900 में बनकर तैयार हुआ था। तो बनकर कब तैयार हुआ था? 1900 में। तो कभी कभी प्रश्न बन गया, पूछ, पूछ लिया जाता है दोस्तों, उत्तराखंड उच्च न्यायालय भवन या हाईकोर्ट भवन बनकर कब तैयार हुआ था? तो सन उन्नीस सौ में यह बनकर दोस्तों तैयार हुआ था, ठीक है। किसके द्वारा बनाया गया था? सर एंटोनी मैकडोनल्ड या सेंटोनी मैकडोनल्ड के द्वारा इस भवन का निर्माण किया गया था। इस भवन को राजभवन या गवर्नर हाउस के रूप नाम से भी उस टाइम पे जाना जाता था, ठीक है। और यह भवन किस शैली में बना हुआ है दोस्तों? तो बर्मिंघम शैली में हमारा नैनीताल राजभवन या नैनीताल का जो ये हाईकोर्ट का भवन है यह बना हुआ है बर्मिंघम शैली। कहीं कहीं आप इसे गॉथिक शैली भी दोस्तों पढ़ेंगे, तो दोनों ही आपको याद रखना है। और इस भवन का डिजाइन दोस्तों किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो स्टीवेंस, स्टीवेंस के द्वारा इस भवन का निर्माण या डिजाइन जो है वह दोस्तों तैयार किया गया था, ठीक है। और इस राजभवन में या इस हाईकोर्ट के भवन में मुख्यतः 113 कमरे दोस्तों माने जाते हैं। बर्मिंघम पैलेस की तर्ज पर इसे बनाया गया है और इसमें रहने वाली प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल सरोजिनी नायडू के रूप में उन्हें जाना जाता है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट दोस्तों इंपॉर्टेंट हैं उत्तराखंड हाईकोर्ट के भवन को लेकर के, ठीक है। तो दोस्तों जब ये उन्नीस सौ में ये भवन बनकर तैयार हुआ तो कुछ समय तो यहाँ पे ब्रिटिशों का मुख्यालय था, ठीक है, अंग्रेजों के द्वारा यहाँ पे मुख्यालय बनाया गया था। उसके बाद में दोस्तों आगे जाके जब उत्तर प्रदेश सरकार थी तो उत्तर प्रदेश सरकार ने दोस्तों नैनीताल को अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था। तो सचिवालय भवन के रूप में इस उच्च न्यायालय के भवन का ही दोस्तों प्रयोग किया था। उन्नीस सौ बासठ में उत्तर प्रदेश ने अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी किसको, नैनीताल में स्थित इस भवन को बनाया था, ठीक है, या नैनीताल को बनाया था। उसके बाद में आर आर एफ ए के अवकाश शिविर के रूप में भी इसे जाना जाने लगा। फिर कुछ टाइम पे कुछ अन्य गवर्नमेंट जो हमारे ऑफिस थे वो भी यहाँ पर खुले थे। फिर एट लास्ट वन जब 9 नवंबर सन 2000 को उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ तो उसी दिन यहाँ पर नैनीताल हाईकोर्ट का स्थापना कर दी गई थी। तो वर्तमान में भी नैनीताल हाईकोर्ट का जो हाईकोर्ट है वह इसी भवन में स्थित है, जिसे हम नैनीताल हाईकोर्ट भवन के रूप में जानते हैं और इसका निर्माण एंटोनी मैकडोनल्ड के द्वारा कराया गया था। तो ये सारे फैक्ट दोस्तों आपको याद रखने हैं। अब नैनीताल में दोस्तों कई सारे संस्थान, विभाग, संगठन है जो कि मैं आपको एग्जैक्टली बता चुका हूँ पहले वाली वीडियोज में, पोस्टमार्टम क्लासेज में ही मैंने बताया हुआ है। तो वो सारी जो संस्थान है वो आपको याद रखने हैं, जैसे कि एरीज जो है आर्यभट्ट प्रक्षेपण विज्ञान शोध संस्थान, भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान, वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है, ठीक है। इसी के साथ में बात करें प्रशासनिक प्रशिक्षण अकादमी, उत्तराखंड राज्य प्रशासनिक प्रशिक्षण अकादमी, शीत जल मत्स्य अनुसंधान केंद्र, ये सारे जो अनुसंधान केंद्र दोस्तों कहाँ नैनीताल में ही स्थित हैं, आपको ये डायरेक्टली याद रखने हैं, ठीक है। और नैनीताल जनपद का गठन कब हुआ था? अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था। अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रसिद्ध रोहिसाणा ताल किस जनपद में स्थित है, ठीक है। तो रोहिसाणा ताल दोस्तों उत्तराखंड के सभी एग्जामों में ताल से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो रोहिसाणा ताल दोस्तों हमारा उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, ठीक है। उत्तरकाशी जनपद के तालों को याद करने की दोस्तों मैंने आपको एक ट्रिक भी बनाई थी, केदारनाथ, केदारनाची, डोडी, काणा, फांच, बया खिदादे, भराण, ठीक है। तो ये सारी तालें कहाँ हमारा उत्तरकाशी जनपद में ही स्थित है। कौन कौन सी दोस्तों? केदार ताल कहाँ स्थित है? उत्तरकाशी में स्थित है, ठीक है। इसी के साथ में भराणसर ताल, जिसे उत्तराखंड का मानसरोवर ताल के रूप से जाना जाता है, उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। रोहिसाणा ताल हो गया दोस्तों, खीड़ा ताल हो गया, लामा ताल हो गया, देवसाड़ी ताल हो गया, फाचकंडी बया ताल हो गया दोस्तों, काणा ताल हो गया, डोडी ताल हो गया, नाचिकेता ताल हो गया दोस्तों। यह सभी तालें आपकी कहाँ स्थित हैं? उत्तरकाशी जनपद में ही स्थित है। तो केदार, नाची, डोडी, काणा, फाच, यानी कि केदार ताल, डोडी ताल, काणा ताल, फाचकंडी बया ताल, भराण ताल, ये सभी आपकी देवसाड़ी ताल, यह सभी आपकी कहाँ उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, ठीक है। उत्तराखंड में सर्वाधिक तालें दोस्तों किस जनपद में स्थित है? सर्वाधिक तालें हैं हमारा चमोली जनपद में स्थित है। उत्तराखंड की सर्वाधिक तालें कहाँ? चमोली जनपद में स्थित हैं, ठीक है। लेकिन विश्व पर्यटन के मानचित्र पर सर्वाधिक तालें कहाँ पर स्थित है? तो विश्व पर्यटन के मानचित्र के अकॉर्डिंग देखा जाए तो नैनीताल में हमारी सर्वाधिक तालें स्थित हैं। ये सारे फैक्ट दोस्तों आपको याद रखने हैं, ठीक है। और तालों से संबंधित या उत्तराखंड की ज्योग्राफी के लिए दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, दो घंटे का वो वीडियो है, उत्तराखंड ज्योग्राफी साढ़े तीन सौ या तीन सौ पचास प्लस महत्वपूर्ण प्रश्न भाई Uttarakhand GK very easy trick आप डालिएगा, या उत्तराखंड का भूगोल करके मैंने वो वीडियो डाली हुई है, उस वीडियो को आप जरूर देख लें, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, चिपको आंदोलनकारी महिलाओं के द्वारा किस वर्ष यह नारा दिया गया था कि क्या है इस जंगल के उपकार, मिट्टी पानी और बयार जिंदा रहने के आधार, ठीक है। तो चिपको आंदोलनकारी महिलाओं के द्वारा दोस्तों यह नारा दिया गया था। कब दिया गया था? उन्नीस सौ सतहत्तर में दोस्तों यह नारा दिया गया था, ठीक है। चिपको आंदोलन दो-, दोस्तों जिसे सत्तर के दशक के एक महत्वपूर्ण आंदोलन के रूप में भी जाना जाता है, जिसका मुख्य जो नारा था दोस्तों वह था हिमपुत्रियों की ललकार, वन नीति बदले सरकार, वन जागे वनवासी जागे। यह जो नारा था यह भी चिपको आंदोलन के दौरान दिया गया था। और इसके बाद में दोस्तों एक और नारा दिया गया उन्नीस सौ सतहत्तर में, यह था क्या है इस जंगल के उपकार, मिट्टी पानी और बयार जिंदा रहने के आधार। ये दोनों ही नारे दोस्तों चिपको आंदोलन के दौरान दिए गए थे। और चिपको आंदोलन दोस्तों जिसे कहीं कहीं बहुत सारे स्थानों पर एपिको आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है, उन्नीस सौ बहत्तर से दोस्तों चिपको आंदोलन की शुरुआत होती है, ठीक है। और शुरुआत इसकी उन्नीस सौ बहत्तर से मानी जाती है। उसके बाद में वनों की अंधाधुंध और अवैध कटाई को रोकने के उद्देश्य से दोस्तों इसकी मूलतः शुरुआत जो है चिपको आंदोलन हम कहते हैं, चिपको जो कांड हुआ था यह कब हुआ था? छब्बीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर। छब्बीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर दोस्तों आपको पता ही होगा, रैणी नामक स्थान पे, चमोली जनपद के रैणी नामक स्थान पे जो कि गोपेश्वर के पास में स्थित है और ऋषिगंगा नदी के किनारे वाला जो क्षेत्र है दोस्तों, ठीक है, वहाँ पर आ, कुछ महिलाओं के द्वारा इस आंदोलन का नेतृत्व किया गया था, जिसमें हमारी चिपको आंदोलन की प्रणेता महिला के रूप में हम किसे, गौरा देवी को जानते हैं। तो जिन्हें चिपको वुमेन के नाम से भी जानते हैं, इन सभी महिलाओं ने पेड़ों से लिपट कर कहा था कि पहले आप हमें काट दो फिर हमारे पेड़ काटना। तो इस प्रकार से यह आंदोलन दोस्तों विश्व प्रसिद्ध हुआ था। और चिपको आंदोलन को शिखर पर पहुंचाने का कार्य दोस्तों सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट जी के द्वारा कराया गया था, ठीक है। याद रखना है आपको, इसमें बहुगुणा जी ने दोस्तों एक नारा भी दिया था, हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा बहुगुणा जी के द्वारा इस दौरान दिया गया था, ठीक है। तो चिपको आंदोलन उन्नीस सौ बहत्तर से दोस्तों शुरू होता है। मुख्यतः चिपको आंदोलन का जो मुख्यतः जो दिन था, जिसे दोस्तों 26 मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर चिपको वुमेन के रूप में गौरा देवी जी को जाना जाता है और चिपको आंदोलन को आपका विश्वविख्यात बनाने के लिए या शिखर पर पहुंचाने में मुख्यतः भूमिका सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट जी की मानी जाती है, ठीक है। और हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा भी सुंदरलाल बहुगुणा जी का ही है। और चंडी प्रसाद भट्ट जी को दोस्तों पर्यावरण से संबंधित कार्यों के लिए उन्नीस सौ बयासी में बाद में रमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट दोस्तों आपको याद रखने हैं। चिपको वुमेन के रूप में किसे जाना जाता है? गौरा देवी को दोस्तों चिपको वुमेन के रूप में जाना जाता है, ठीक है। और रैणी के जंगलों में वृक्षों को काटने से रोकने के लिए दोस्तों गौरा देवी हमारा पेड़ों से लिपट गई थी। और ये रैणी के जंगल दोस्तों कौन सी नदी घाटी में स्थित है ये भी आपको याद रखना है। तो ऋषि गंगा घाटी में दोस्तों यह हमारा रैणी के सभी जो जंगल हैं वह स्थित हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न दोस्तों एग्जाम में जो पर्यावरण से संबंधित हैं बहुत बार पूछे जाते हैं, खासकर गौरा देवी से जिससे संबंधित प्रश्न चिपको वुमेन के नाम से किसे जाना जाता है या वन चिप गौरा देवी किससे संबंधित थी, तो चिपको आंदोलन की प्रथम सूत्रधार महिला के रूप में जाना जाता है इन्हें दोस्तों। लाता उन्नीस सौ पच्चीस में इनका जन्म हुआ था लाता नामक स्थान पर जो कि टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है, ठीक है। वर्तमान में शायद ये चमोली में स्थित है। छब्बीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर को दोस्तों इन्होंने चिपको आंदोलन का नेतृत्व अपने हाथ में लिया था। उसके बाद में उन्नीस सौ छियासी में दोस्तों इन्हें नवंबर उन्नीस सौ छियासी में प्रथम वृक्ष मित्र सम्मान से भी सम्मानित किया गया था और इन्हें चिपको वुमेन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट आपको गौरा देवी जी से भी याद रखने हैं, ठीक है। और ऋषि गंगा घाटी आपको याद रखनी है, ठीक है दोस्तों। अगले प्रश्न की बात करते हैं, राज्य में वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो मैंने दोस्तों हाल ही में एक वीडियो बनाया हुआ है उत्तराखंड में कौन क्या है, तो वो वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा। और उत्तराखंड राज्य में वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष है दोस्तों कौन? रितु खंडूरी भूषण जी, ठीक है। और उत्तराखंड की प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष भी कौन है? रितु खंडूरी भूषण जी ही है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ से दो प्रश्न पूछे जाते हैं। उत्तराखंड के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? ये थे प्रकाश पंत, प्रकाश पंत थे, ठीक है, जो कि अंतरिम विधानसभा में हमारे विधानसभा अध्यक्ष थे। और वहीं उत्तराखंड के प्रथम निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो यशपाल आर्या उत्तराखंड के प्रथम निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष थे। ये पॉइंट भी दोस्तों आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में ये प्रश्न सचिवालय सुरक्षाकर्मी और कई सारे एग्जामों में पूछा जा चुका है। तो उत्तराखंड की वर्तमान में विधानसभा अध्यक्ष कौन है दोस्तों? रितु खंडूरी भूषण जी हैं। उत्तराखंड की प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष भी कौन है? रितु खंडूरी भूषण जी ही हैं। और उत्तराखंड के प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? वो थे प्रकाश पंत, जो कि अंतरिम विधानसभा में हमारे विधानसभा अध्यक्ष थे। और उत्तराखंड के प्रथम निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? वो थे हमारे कौन? यशपाल आर्या जी। आपको ये सारे फैक्ट दोस्तों याद रखने हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं। आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है कि टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना कब की गई थी? तो टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन दिख नहीं रही है, दिख नहीं रहा है, वह है तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस। तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को दोस्तों टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा की गई थी दोस्तों? श्रीदेव सुमन जी के द्वारा टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना की गई थी तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को दोस्तों। और प्रजामंडल की स्थापना कहां पर की गई थी दोस्तों? तो देहरादून में दोस्तों ये इस प्रजामंडल की स्थापना की गई थी तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को, ठीक है। और प्रजामंडल के संस्थापक सदस्यों के रूप में श्रीदेव सुमन हो गया, गोविंद राम भट्ट हो गया, तोताराम गैरोला हो गया आदि लोगों को जाना जाता है, ठीक है। और जो ये प्रजामंडल की पहली बैठक हुई थी कब हुई थी दोस्तों? तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को ही हुई थी। देहरादून में एक थे हमारे श्याम चंद्र सिंह नेगी जी, उनके मकान पर इसकी या टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना हुई थी कहाँ पे, ठीक है, देहरादून में, जिसे टिहरी राज्य प्रजामंडल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और श्रीदेव सुमन ने दोस्तों टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना मुख्यतः करी थी। और टिहरी राज्य प्रजामंडल के प्रथम मंत्री भी कौन थे, वह भी हमारे कौन थे दोस्तों, श्रीदेव सुमन जी ही थे, ठीक है। अब श्रीदेव सुमन से दोस्तों आपको एक और फैक्ट दोस्तों याद रखना है, गणदेश सेवा संघ, जिसे दोस्तों वर्तमान में हिमालय सेवा संघ के नाम से भी जाना जाता है। तो गणदेश सेवा संघ की स्थापना कब की गई थी दोस्तों, यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो उन्नीस सौ अड़तीस में दोस्तों गणदेश सेवा संघ की स्थापना की गई थी। कब, उन्नीस सौ अड़तीस में, ठीक है। कहीं कहीं उन्नीस सौ छत्तीस भी दोस्तों किताबों में दिया गया, लेकिन उन्नीस सौ अड़तीस को आपको सही याद रखना है। उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ अड़तीस को कांग्रेस के गुजरात अधिवेशन से प्रेरित होकर दोस्तों श्रीदेव सुमन और उनके कुछ अन्य साथियों के द्वारा गणदेश सेवा संघ की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अड़तीस में, ठीक है। ये पॉइंट आपको दोस्तों डायरेक्टली याद रखना है। और इस गणदेश सेवा संघ की स्थापना कहां पर की गई थी दोस्तों, तो गणदेश सेवा संघ की स्थापना दोस्तों दिल्ली में की गई थी, जिसे वर्तमान में हिमालयन सेवा संघ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये पॉइंट दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, श्रीदेव सुमन जी से संबंधित है। गणदेश सेवा संघ की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस में की गई थी, ठीक है। कहां पर की गई थी, दिल्ली में दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी। और प्रजामंडल की स्थापना कहाँ पे की गई थी, देहरादून में की गई थी। बहुत सारे दोस्त दोस्तों इसमें टिहरी मार के आते हैं, टिहरी नहीं है, देहरादून है। तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को की गई थी, ठीक है। बाकी श्रीदेव सुमन की मृत्यु कब हुई थी दोस्तों, पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को दोस्तों टिहरी जेल में चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद में इनकी मृत्यु हुई थी। और इनके जब इन्होंने टिहरी राजा राजशाही के खिलाफ में आंदोलन किया था उस टाइम पर टिहरी रियासत के राजा कौन थे, आप लोगों को याद रखना है, नरेंद्र शाह इस टाइम पर टिहरी रियासत के राजा थे, जो कि यूरोप की यात्रा पर गए थे, ठीक है। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखने हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने दस प्रश्नों के बारे में पढ़ लिया है। आज का आपका होमवर्क के दो क्वेश्चन है कि राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था कब से लागू हुई थी, इसका आंसर आपको कमेंट बताना है, ठीक है। राजस्व पुलिस व्यवस्था के जन्मदाता के रूप में किसे जाना जाता है और राजस्व पुलिस व्यवस्था के जनक के रूप में किसे जाना जाता है, राजस्व पुलिस व्यवस्था को संपूर्ण उत्तराखंड में किसके द्वारा लागू कराया गया था, इनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। और दूसरा आपका होमवर्क का क्वेश्चन है कि मध्य पहाड़ी भाषा का शास्त्रीय अध्ययन नामक पुस्तक के लेखक कौन है, इसका आंसर भी दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में देना है। बाकी आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, तो अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करें। और दोस्तों अगर आप उत्तराखंड के आगामी एग्जाम से तो प्रैक्टिस सेट के बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy tricks को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। वहां से आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। खासकर आप वहां पे जो टॉपिक वाइज टेस्ट है और हिंदी के जो टॉपिक वाइज टेस्ट है आप उनको जरूर अटैम्प्ट करें, वो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।